घर और kitchen के काम को करना बेहद मुश्किल होता है, बट इन सारी टिप्स को अगर फॉलो करते हैं और इसको यूज़ करते हैं तो आपके मुश्किल काम भी बहुत ज़्यादा आसान हो जाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं टिप नंबर वन। देखिए, जब कभी भी इस तरीके से केले खरीद करके ले आए तो ये छोटा सा एक ऑर्गेनाइज़र ज़रूर बना लें। इसमें आप अपने केले को हैंग करके और कहीं भी रख सकते हैं, ख़राब नहीं होता। अब देखिए, जब सूजी का हलवा बनाते हैं तो दो चीज़ों का ज़रूर ध्यान रखिएगा। सबसे पहले तो जब सूजी आधी भुन जाए तब इसमें ड्राई फ्रूट डाल दीजिएगा, जिससे ड्राई फ्रूट ईज़िली भुन जाते हैं। और साथ के साथ इसमें एक चम्मच बेसन भी ज़रूर ऐड करिएगा। इससे जो आपका सूजी का हलवा होगा बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। साथ के साथ आपकी गैस की तो ज़रूर बचत हो जाएगी, क्योंकि ड्राई फ्रूट्स कई लोग ना अलग से भून के डालते हैं तो उसमें देखिए आपके गैस की खपत होती है और इस तरीके से एक साथ ही दोनों काम हो सकता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो इस तरीके से बच्चे फ्रूटी पीते हैं, जब बिल्कुल एंड में रह जाती है फ्रूटी तो सीधी स्ट्रॉ से बिल्कुल नहीं निकलती है, तो आप स्ट्रॉ को निकाल दीजिए और इसके अंदर उल्टा करके डाल दीजिए। इससे क्या होगा कि जो भी इसके तली में बचा हुआ है जूस वो निकल जाएगा, बच्चे इसको ईज़िली पी लेंगे। अब देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए, इस तरीके की ब्रा पुरानी ज़रूर होती है सबकी, तो कई बार आप इसको इसी तरीके से फेंक देते होंगे, बट आप इसको फेंकिएगा नहीं। इसमें दो चीज़ें होती हैं जिसको आप निकाल सकते हैं, इस तरीके का हुक और जो कप होता है, कप को भी आप निकाल करके रख सकते हैं और अपने ब्लाउज़ में इसको स्टिच करवा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो हुक है, हुक को भी लगा करके मैं दिखा रही हूँ। कई बार जीन्स ना काफ़ी ज़्यादा ढीली हो जाती है, तो अगर आप इसे कट करवाना नहीं चाहते हैं, ये जो हुक है ना आप इसको लगा दीजिए। लगाने के बाद आपकी जो भी ढीली जीन्स है ना वो काफ़ी अच्छी तरीके से टाइट हो जाएगी। अब देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास गिफ्ट रैप है, इसको अच्छी तरीके से मैंने कट कर लिया है और बिल्कुल इसको स्क्वायर कट करिएगा। इससे बहुत ही बेहतरीन चीज़ बना करके मैं आपको दिखाऊंगी। देखिए जैसे मैं इसको फोल्ड कर रही हूँ ना, आप इसको ध्यान से देख करके सेम इसी तरीके से फोल्ड करिएगा। और बस ये जो साइड वाला पार्ट है जो एक्स्ट्रा दिख रहा है उसको अंदर की तरफ फोल्ड करके और जो नीचे पार्ट छोटा हुआ है उसको अंदर की तरफ टक कर दीजिएगा। तो देखा आपने कितनी इजी तरीके से मैंने यहाँ पे एनवेलप बना दिया। ना तो हमने इसको चिपकाया और ना ही कोई बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाया। तो ये बहुत खूबसूरत लगता है, इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। देखते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए सर्दी आ गई है और बच्चे इस तरीके के हुडी पहनना पसंद करेंगे, लेकिन प्रॉब्लम तब आती है जब आप इसको फोल्ड करके रखते हैं, क्योंकि हुडी ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करता है। तो इस तरीके से इसे फोल्ड करिए, काफ़ी कम जगह में ये ऑर्गेनाइज हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए एक बॉटल ले लिया है मैंने, उसको जैसे मैंने ड्रॉ किया है उस तरीके से आपको ड्रॉ कर लेना है और किसी भी शार्प टूल से आप इसको अच्छी तरीके से कट कर लीजिएगा।
कट करने के बाद आपको ना कुछ इस तरीके का शेप मिलेगा जो कि बहुत ज़्यादा काम का है। कहीं भी आप इसको हैंग करके और अपनी जो भी ज़रूरत की चीज़ें हैं, लाइक पॉलीथीन की बात करूँगी मैं कि यहाँ पे इसके अंदर मैं पॉलीथीन को ऑर्गेनाइज़ करके दिखाऊँगी। तो देखिए जो ऊपर के शार्प एजेस है ना उसको ज़रूर बराबर कर लीजिएगा। अब देखिए जितनी भी आपके पास इस तरीके की वेस्ट पॉलीथीन होते हैं, चूँकि देखिए वेस्ट तो नहीं कह सकते क्योंकि इसका कहीं ना कहीं हमें यूज़ करना ही होता है, तो आप इस तरीके से इसके अंदर फिल करके और कहीं भी हैंग करके रख दीजिए, ज़रूरत पड़ने पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। देखिए कभी-कभी ऐसा होता है ना कि चाकू रख करके ही हम भूल जाते हैं, मिलता ही नहीं है। तो इस तरीके का अगर आपके पास पिज़्ज़ा कटर हो तो उसको यूज़ कर सकते हैं धनिए को कट करने के लिए। काफ़ी बारीक काट देता है ये, क्योंकि ये बहुत शार्प होता है। अब इसको आप आ, किसी भी ना कंटेनर में भर करके रख लीजिए, जब ज़रूरत हो तब इसको यूज़ कर सकते हैं। बढ़ती हूँ नेक्स्ट टिप की तरफ। तो यहाँ पे देखिए जो जीन्स होती है ना वो काफ़ी मोटा स्टफ़ होता है, तो जब इसकी सिलाई करनी होती है या फिर कहीं से स्टिचिंग इसकी खुल जाती है तो उसको स्टिच करने से पहले आप ना इस तरीके का साबुन ज़रूर लगा लीजिए, जिससे उसमें थोड़ी सी चिकनाई आ जाएगी और जब आप इसको स्टिचिंग करेंगे ना तो आपकी निडल भी टूटेगी नहीं और ईज़िली आप इसको स्टिच कर पाएंगे। तो ये भी बहुत छोटी सी बहुत सिंपल टिप है, लेकिन हंड्रेड टेन परसेंट वर्क करती है। अब देखिए अगर आपका बेडशीट बहुत बड़ा है तो आप इस तरीके से ना अपने मैट्रेस के ऊपर इसको बिछा करके और जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है उल्टा करके इसको रबड़ लगा दीजिएगा। तो इस तरीके से बहुत ही प्यारा सा एक डिज़ाइन बन जाएगी, चारों तरफ बनाइएगा, काफ़ी अच्छा लगेगा। चूँकि देखिए अभी फेस्टिवल टाइम है, इस तरीके के पीतल और तांबे के बर्तन यूज़ किए जाते हैं, तो इसको साफ़ करने के लिए बाहर से कोई पीताम्बरी ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मल ये गेहूं का आटा ले लिया है मैंने, इसके अंदर थोड़ा सा वाइट विनेगर डाल करके और बस इसको जितने भी आपके तांबे और पीतल के बर्तन हैं ना उसके ऊपर आपको इसे लगा देना है। लगाने के बाद इसको पाँच से दस मिनट तक ज़रूर छोड़ दीजिएगा। इसके बाद नॉर्मली आप जिस चीज़ से बर्तन वॉश करते हैं उससे आप इसे वॉश कर लीजिएगा। आप देखेंगे कि जितने भी आपके पीतल और तांबे के बर्तन होंगे ना एकदम चमक जाएंगे। आपको बाहर से कुछ भी आ, कोई पाउडर ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, कहीं भी कोई एक्स्ट्रा पैसे खर्च करने की ज़रूरत भी नहीं है। तो बहुत ज़्यादा इसे रगड़ना नहीं पड़ता है, ये बहुत आसानी से जितनी भी इसके दाग धब्बे हैं उसको साफ़ कर देता है। क्योंकि विनेगर आप जानते ही हैं कितना ज़्यादा पावरफुल होता है।
अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास इयररिंग्स हैं और ये काफ़ी भारी हैं, तो इसको आप किस तरीके से कैरी कर पाएंगे वो मैं बताऊंगी आपको। सबसे पहले आपको करना क्या है कि जहाँ पे इसका लूप होता है ना लगाने वाला, वहाँ पे इस तरीके के जो प्लास्टिक के लॉक होते हैं ना, आप उसको लगा करके और फिर आप इसको वेयर करिए। आप देखेंगे कि जो भी भारी इयररिंग्स होती हैं ना, उनको एक छोटा सा सपोर्ट मिल जाता है और आपका जो कान है वो बिल्कुल भी दर्द नहीं करेगा। आप इसको बिल्कुल मज़े से वेयर कर पाएंगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास ये मामा अर्थ का लिप बाम है, ख़त्म हो गया है ये। तो इसको किस तरीके से मैं रीयूज़ करूँगी, सबसे पहले तो इस तरीके की फोम शीट को कट कर लेना है आपको और इसके अंदर ना इसे इंसर्ट कर लेना है। इसके बाद जितनी भी आपके पास निडल है, जैसे कि जो हैंड वाली निडल होती है वो भी, या फिर मशीन की निडल होती है वो भी, आप इसके अंदर डाल करके ईज़िली आप इसे रख सकते हैं। काफ़ी अच्छा ऑर्गेनाइज़र है, बच्चों की पहुंच में भी नहीं आता। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप के तरफ। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास एक कुर्ता है और ये काफ़ी ढीला है, तो बिना काटे बिना सिले इसको किस तरीके से इसका जो फिटिंग है वो मेंटेन करेंगे। सबसे पहले तो उल्टा कर लीजिएगा, दोनों साइडों में आपको सेफ्टी पिन लगानी है और इसके बाद एक आपको डोरी चाहिए, इसके अंदर डोरी लगा दीजिए। अब इसे यहाँ पे आपको टाई कर लेना है जितना भी आपको फिटिंग चाहिए, और बस आप इमरजेंसी में इस टिप को ज़रूर फॉलो कर सकते हैं। आ, बिल्कुल भी पता नहीं लगता कि आपने कहाँ से इसको आ, फिक्स किया है। तो ये टिप भी बहुत अच्छी है, आप एक बार ज़रूर इसको इमरजेंसी में आ, करके देखिएगा। यहाँ पे देखिए मेरे पास ढेर सारी पॉलीथीन है और पॉलीथीन को किस तरीके से मैं यूज़ करूँगी वो मैं बता रही हूँ। सबसे पहले तो पॉलीथीन को अच्छी तरीके से फ्लैट कर लीजिएगा और इसको ना इस तरीके से आपको फोल्ड कर लेना है। इसके बाद जो ऊपर का पार्ट है और नीचे का पार्ट एक्स्ट्रा है, उस दोनों पार्ट को कट कर लेना है। अब इसको इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद देखिए बीच में ना आप स्टेपल लगा दीजिएगा ताकि ये अच्छी तरीके से सिक्योर हो जाए। अब क्या करना है कि देखिए आपको ना इस तरीके का कैप लेना है और कैप से इस पे मेज़र कर लेना है ताकि बिल्कुल राउंड शेप में आप इसे कट कर सकें। तो देखिए मैंने इसे कट कर दिया है। अब इसको ना इस तरीके से किनारे किनारे से आपको इसकी कटिंग कर लेनी है। जैसे ही कटिंग ख़त्म हो आप इसको हाथों पे रख करके अच्छी तरीके से इस तरीके से आप रगड़िएगा तो आप देखेंगे कि बहुत ही प्यारा सा ये पॉम पॉम बन करके रेडी हो जाएगा। जो कि देखिए दिवाली में ना इस तरीके के फ्लावर्स बहुत ही महंगे आते हैं, तो आप इस तरीके से बनाइए और अपने घर को डेकोरेट करिए। तो देखिए वहाँ पे तो मैंने स्टेपल लगाया। दूसरी टिप ये है कि यहाँ पे आप इसकी सिलाई भी कर सकते हैं।
तो बिल्कुल आसान तरीका है, अपने घर के जितने भी पॉलीथीन है उसको यूटिलाइज़ बिल्कुल कर सकते हैं एज अ डेकोरेटिव पर्पज़ के लिए। अब देखिए इस तरीके की जो वाइट शर्ट होती है ना, उसमें ज़रा सा पसीना क्या आता है, बिल्कुल येलो हो जाता है, येलो दिखने लगता है। तो इसके लिए जब कभी भी आप वाइट शर्ट या फिर इस तरीके के टी शर्ट वगैरह पहन रहे हो, आपको स्वेटिंग ज़्यादा आती है तो वहाँ पे पाउडर ज़रूर लगा दीजिए और इसके बाद पहनिए। तो आप देखेंगे कि बिल्कुल भी आपका स्वेटिंग भी आएगा ना तो बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगा। अब यहाँ पे देखिए मेरे पास ना एक मास्क है, मास्क को मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। तो आपने भी देखा होगा मास्क के अंदर बहुत ही सॉफ्ट कपड़ा होता है, तो उसको आप अपने चश्मे को साफ़ करने के लिए कर सकते हैं, क्योंकि माइक्रोफाइबर का जो कपड़ा होता है ना वो कभी-कभी गुम हो जाता है। तो इस तरीके से आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप किसी भी नॉर्मल कपड़े से मत साफ़ करिएगा, नहीं तो आपके चश्मे पे ना स्क्रैच आ जाएगा। तो इसको साफ़ करने के लिए इस तरीके के मास्क के कपड़े का यूज़ आप यहाँ पे कर सकते हैं। देखा आपने कितना ज़्यादा ये क्लीन हो गया है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए यहाँ पे मैंने दूध ले लिया है थोड़ा सा और इसके अंदर ना हल्दी डाल दिया है। ये कच्चा दूध है, आपको आपके घर में जैसा भी अवेलेबल हो आप उसका यूज़ कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे मैंने कॉटन ले लिया है और कॉटन की ना मैं बत्ती बना करके दिखाऊंगी। जो बाती आप मार्केट से ख़रीद करके ले आते हैं काफ़ी महंगे प्राइस में, तो उसको आप घर पे बना सकते हैं, बहुत ही इजी तरीका है। देखिए तो यहाँ पे मैं आपको पंचमुखी बाती बनाना सिखा रही हूँ। आप इसी तरीके से सिंगल बाती भी बना सकते हैं। सबसे पहले तो इस तरीके से कॉटन ले लीजिए, टॉप बॉटम में इसको अच्छी तरीके से ट्विस्ट करके, और जैसे मैंने दूध वाले हाथ लगा लगा करके इसको ट्विस्ट किया है वैसे ही आप करेंगे तो ये काफ़ी हार्ड हो जाते हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से ये जलते हैं। देखिए एक दिए में डाल करके आप इस तरीके से पंचमुखी बाती बना करके दिया जला सकते हैं और पूजा कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो देखिए इस तरीके से ना पिछले साल का या फिर आपके पास जो मोमबत्तियाँ होती हैं वो आ, उसको यूज़ कैसे कर सकते हैं, उसका रीयूज़ करने का मैं तरीका बता रही हूँ। सबसे पहले तो आप डबल बॉयलर मेथड से आप इसको मेल्ट कर लीजिएगा। अगर आप इस तरीके से मेल्ट नहीं करना चाहते तो कोई दिया ले लीजिएगा, उसमें डाल करके आप डायरेक्ट फ्लेम पे भी इसको अच्छे तरीके से मेल्ट कर सकते हैं। अब जो भी इसका वेस्टेज है, इस तरीके के धागे वगैरह हैं, आप उसे निकाल दीजिएगा। निकालने के बाद देखिए इसमें मैं एसेंशियल ऑयल डाल रही हूँ। आपके पास जो भी है फ्रेगरेंस वाला ऑयल आप डाल दीजिएगा। यहाँ पे आप इसमें कलर भी डाल सकते हैं, जिस भी कलर का आपको बनाना हो। अब देखिए यहाँ पे मैंने धागा ले लिया है। धागे देखिए ये जो टी लाइट कैंडल होती है ना, उसके नीचे का ये बेस है, उसके अंदर डाल करके मैंने और एक कांच की शीशी लेकर के मैंने उसमें इसको सेट कर दिया है।
आपको बहुत ज़्यादा जल्दबाजी हो तो इसको फ्रिज के अंदर भी रख सकते हैं, उसमें भी अच्छी तरीके से सेट हो जाता है, या फिर आप इसको नॉर्मल टेम्परेचर पे भी सेट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए बिना किसी एक पैसा खर्च किए हुए आपके पास फ्रेगरेंस वाली कैंडल बन कर के रेडी है, जिसको आप आ, सच में ये बहुत महंगे आते हैं इस टाइम पे तो। और इसको जला करके देखिएगा, ये खूबसूरत तो लगते ही हैं, साथ के साथ आपके घर को एकदम खुशबू से भर देते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास वॉच है और कभी किसी भी रीज़न से बच्चे ही हैं, उन्होंने पानी में डाल दिया तो ये गीली हो जाती हैं। गीली होने के बाद ये ख़राब होने लगती हैं, तो इसको चावल में आप डिप करके रख दीजिए ओवरनाइट। जो भी इसके अंदर पानी गया होगा वो चावल अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब कर लेगा और जो आपकी वॉच है वो ख़राब होने से बिल्कुल बच जाएगी। इस तरीके के पॉलीथीन हर किसी के घर में मिल जाते हैं। आप इसको क्या करिएगा कि जो टॉप वाला पार्ट है ना उसको कट करके निकाल दीजिएगा, चूँकि वहाँ पे प्रिंट बना हुआ था तो इसलिए मैंने उसे कट किया है। बाकी जो प्लेन पार्ट है ना उसको आप इस तरीके से बैंगल में डाल करके इकट्ठा करके धागे से बांध दीजिएगा और जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे कट कर लीजिएगा। इसी तरीके से आपको ढेर सारी बैंगल लगा करके और इस तरीके का शेप कट कर लेना है और इसके बाद इसको किस तरीके से एडजस्ट करना है वो मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए यहाँ पे आप अगर एक तरीके की पॉलीथीन यानी कि एक कलर का लगाना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं, या फिर आप इसको कलरफुल बनाना चाहते हैं तो कलरफुल प्लास्टिक ले सकते हैं। अब इन सबको एक जगह इकट्ठा करके आपको खूब अच्छी तरीके से इसको मजबूत धागे से बांध देना है। बांधने के बाद जो ये पेटल्स है ना, जो हमने बैंगल से बना रखा है, उसको आप इस तरीके से सेपरेट कर दीजिएगा। तो ये बहुत ही प्यारा सा एक फ्लावर बन जाता है, जिसको आप अपने घर में जो भी आपके पास पड़ा हुआ है वास उसके अंदर डाल दीजिए। काफ़ी खूबसूरत लगता है और आपके घर में जो भी प्लास्टिक है वेस्ट पड़ी है उसका यूटिलाइज़ भी हो जाता है। अब यहाँ पे देखिए मैं प्याज में इस तरीके से छेद क्यों कर रही हूँ, आपको थोड़ी सी हैरानी ज़रूर हो रही होगी। तो देखिए सबसे पहले तो आपको एक प्याज लेनी है, छोटी बड़ी जैसी भी हो, इसमें छेद कर लीजिएगा। इसके बाद से एक धागा ले लीजिए, धागे को इसके आर पार निकाल करके और इसको हैंग कर लेना है। तो इसको हैंग क्यों करना है, देखिए अभी इस टाइम पे ना कीड़े बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, इसको खाने के लिए छिपकलियाँ भी आती हैं। तो ये कहीं भी जहाँ भी आपके पास आपके घर में ट्यूबलाइट है, बल्ब है, वहाँ लगा दीजिए, बिल्कुल भी छिपकलियाँ नहीं आएंगी। अब इस तरीके से देखिए जब आप कुछ राइटिंग करते हैं या फिर बच्चे ही हैं राइटिंग करते हैं तो उस टाइम पे ना रॉन्ग होता ही है, तो इसके लिए इरेज़र बार बार मांगते हैं वो। तो बच्चों की जो पेंसिल है उसके ऊपर ना आप इस तरीके से रबड़ रबड़ लगा दीजिए, ये इरेज़र का ही काम करेगा, बच्चे आपको बार बार तंग नहीं करेंगे और जब कभी भी रॉन्ग होगा वो ईज़िली इसको रिमूव कर पाएंगे।
यहाँ पे देखिए मेरे पास एक चेन है। चेन बहुत ज़्यादा हम कॉन्शियस रहते हैं कि कहीं चेन गिर ना जाए, तो इसके लॉक पे ना आप इस तरीके के जो ट्रांसपेरेंट नेल पेंट होते हैं उसे लगा दीजिए। काफ़ी हद तक ये स्ट्रॉन्ग हो जाता है और लॉक हो जाता है, बिल्कुल ये नहीं गिरेगा। जैसे मर्जी वैसे आप इसको यूज़ करें। अब देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो देखिए इस तरीके के जो कार्डबोर्ड होते हैं उसको कुछ इस शेप में कट कर लीजिएगा और इस तरीके से आप इसको बहुत ही प्यारे तरीके से एक होल्डर बना सकते हैं जो आप अपने kitchen में रख सकते हैं। काम करते वक्त भी आप अपना एंटरटेनमेंट करते रहिए। यहाँ पे देखिए मेरे पास नींबू है। नींबू का जो टॉप वाला पार्ट है उसे मैंने कट कर लिया है, उसको फेंकना नहीं है। बीच वाले पार्ट को यूज़ करके जो पार्ट बच जाता है उस पर लगा करके आप टूथपिक लगा दीजिए, नींबू ख़राब नहीं होता। अब यहाँ पे देखिए मेरे पास एक विम लिक्विड जेल की बॉटल है, इसमें थोड़ा ही रह गया है, तो मैं तो जब कभी भी यूज़ करती हूँ इसको पानी के साथ डाइल्यूट करके ज़रूर यूज़ करती हूँ, जिससे आपका जो विम लिक्विड जेल है काफ़ी लंबे टाइम तक चल जाएगा। यहाँ पे देखिए एक बॉटल ले ली हूँ मैं पानी का और उसको कुछ इस तरीके से ड्रॉ कर लेनी है लाइन और इसको कट कर लेना है। कट करने के बाद आपके पास एक बहुत ही प्यारा सा छोटू सा देखिए ऑर्गेनाइज़र बन करके रेडी है। आप इसको अपने kitchen के सिंक में लगा दीजिए और जो भी आपके पास स्क्रॉच ब्राइट या फिर इस तरीके के स्पॉन्ज होते हैं, बर्तन को वॉश करके इसके अंदर ही डालिए, जिससे जितना भी पानी होगा अच्छे तरीके से ड्रेन आउट हो जाएगा और ये जो आपका स्क्रॉच ब्राइट है बिल्कुल साफ़ रहेगा और बिल्कुल स्मेल फ्री भी रहेगा। अब देखिए जो बॉटम का पार्ट बचा हुआ है उसको भी हम फेंकने वाले नहीं हैं, इसको भी मैं यूज़ करके दिखाऊंगी। सबसे पहले तो जिस तरीके से मैंने कट करके यहाँ पे होल किया है, आप होल कर लीजिए और फिर जितने भी आपके कैटलरीज़ हैं या फिर इस तरीके के नाइफ़ वगैरह हैं, इसको डाल करके आप एज अ ऑर्गेनाइज़र यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट टिप भी हमारी बॉटल से रिलेटेड है। देखिए इस तरीके के टॉप वाले पार्ट को कट कर लेना है और इसके अंदर पॉलीथीन, जिस भी पॉलीथीन में आपने दाल चावल जो भी रखा हुआ है उसके अंदर पहना दीजिएगा और जो ऊपर का एक्स्ट्रा पार्ट है उसे कट करके आप यहाँ पे कैप लगा दीजिए। जब आपको ज़रूरत हो आप इसमें से निकालिए और फिर कैप लगा करके आप इसे रख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए अगेन मैंने एक कप लिया, सॉरी कैप लिया है और उसको ना इस तरीके से फॉइल पेपर के अंदर डाल करके और अच्छी तरीके से प्रेस कर दिया है, जिससे ये बहुत ही प्यारा सा शेप ले लिया है एक कटोरी के जैसा। अब जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे आप कट कर लीजिएगा। कट करने के बाद देखिए बहुत ही प्यारा सा ये दिया बन करके रेडी है, जिसमें आप कॉटन की बत्ती लगा दीजिए, ऑयल डाल दीजिए, थोड़ा सा इसमें फ्रेगरेंस डाल दीजिए, तो बहुत ही अच्छा लगता है ये। जब कभी भी आपके यहाँ पावर कट होता है तो आप इस तरीके से घर में पड़ी हुई चीज़ों से दिया बत्ती बना सकते हैं और अपने घर को रोशन कर सकते हैं।
तो बहुत छोटी छोटी लेकिन बहुत कमाल की टिप्स बताती हूँ मैं, ज़रूर देखा करिए, फॉलो भी किया करिए, आपको हंड्रेड टेन परसेंट इसके रिजल्ट्स मिलेंगे। अब यहाँ पे देखिए इतनी सारी लीड, आप भी हैरान हो रहे होंगे इतनी सारी लीड कौन रखता है, बट मैं रखती हूँ क्योंकि ये लिड होती बहुत काम की हैं। आप इसको इस तरीके से ऑर्गेनाइज़ कर लीजिए और इस तरीके के जो बच्चों की प्लास्टिक के टिफ़िन बॉक्स होते हैं ना, उसके अंदर आप इसको सीक्वेंस में लगा लीजिए, जिससे ये एक जगह ऑर्गेनाइज रहेगा, आपको अच्छा भी लगेगा देखने में, आप इसको इजी तरीके से यूज़ भी कर पाएंगे। अब देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास ये कार्डबोर्ड पेपर का एक बैग है और इसको कुछ इस तरीके से मैंने फ़ोल्ड किया है। फोल्ड करने के बाद जो हैंगिंग वाला पार्ट है उसको मैंने यहाँ पे कट करके निकाल दिया है। अब इस तरीके से इसे फोल्ड कर देंगे ना तो इस पे लाइन बन जाएगी और बस उसी के अकॉर्डिंग आप इसको अंदर की तरफ फोल्ड करते जाइए। ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग सा एक बैग बन करके रेडी होगा जिसमें आप अपने बच्चों के छोटे छोटे कपड़े जो अंडर गारमेंट्स होते हैं या फिर आप अपने भी गारमेंट्स इसके अंदर रख सकते हैं। काफ़ी मजबूत होता है। और देखिए जो ऊपर का हैंडल है ना उसको फेंकने की गलती बिल्कुल मत करिएगा, इसको निकाल लीजिए, दो होल बनाइए और इसके अंदर इंसर्ट करके आप बहुत ही अच्छे तरीके से हैंगर भी बना सकते हैं। और ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, आपने भी देखा होगा। तो बस आप इसको अपने वार्डरोब में यूज़ कर लीजिए, काफ़ी अच्छा है, ये मूव भी हो जाएगा इजी तरीके से। अब यहाँ पे देखिए सूट हम पहनते हैं, कॉटन के सूट बहुत ही ज़्यादा काम के होते हैं। इस तरीके से जब पुराने हो जाते हैं तो उसको छोटा-छोटा कट करके आप एक छोटे से डब्बे में डाल करके रख लीजिए। जब कभी भी आपके काउंटर टॉप पे तेल वगैरह गिरता है तो आप इससे इसको स्पॉन्ज करके आप इसे फेंक सकते हैं या फिर इसे वॉश करके दोबारा रीयूज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जितनी भी ऑयल की बॉटल्स होती हैं काफ़ी गंदी हो जाती हैं, तो उसको पोंछने के लिए भी आप इसको यूज़ में ले सकते हैं और बस जब यूज़ कर ले तो इसको फेंक दीजिए। अब यहाँ पे देखिए जब रसगुल्ले आते हैं आपके घर में तो इस तरीके की टीन की बॉक्स ज़रूर आती है, तो आप इसको फेंकिए नहीं, इस पर ग्लू लगा दीजिए। इसके बाद जो भी आपके पास कलर्ड पेपर पड़े हों या फिर इस तरीके के गिफ्ट रैप पड़े हों तो उसको अच्छे तरीके से चिपका दीजिए। चिपकाने के बाद ऊपर और नीचे दोनों तरफ इसको अच्छे तरीके से स्टिक कर दीजिएगा। अब देखिए बहुत ही प्यारा सा एक वास बन कर के रेडी है जिसको आप अपने छोटे-छोटे फ्लावर्स को इसमें डाल करके अपने घर की रौनक, अपने घर की जो ब्यूटी है उसको इन्हांस कर सकते हैं। तो देखा आपने कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है ये। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। देखिए इस तरीके के जो रिमोट होते हैं ना, चाहे टीवी का रिमोट हो चाहे एसी का रिमोट हो, बच्चे लड़ाई करते रहते हैं, झगड़ा करते रहते हैं, मेरे को चाहिए मेरे को चाहिए। तो देखिए ये ना बार बार हाथों में जाता रहता है, इसलिए ये डर्टी भी हो जाता है। तो इसको साफ़ करने के लिए आपके घर में जो भी एक्सपायर परफ्यूम पड़ा हुआ हो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत अच्छे तरीके से क्लीन हो जाता है।
यहाँ पे देखिए आपको कॉटन की बत्ती बनाने का सबसे इजी तरीका मैं बता रही हूँ। सबसे पहले तो आपके घर में जो छंटे होते हैं ना, आप उसका यूज़ कर सकते हैं, झारे का यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर कॉटन डालिए और जो होल है उसमें से निकाल करके अच्छे तरीके से आप इसे रगड़ दीजिए। तो ऐसे आप बिल्कुल गोल गोल बाती बना करके रेडी कर सकते हैं। साथ के साथ अगर आपको लंबी बाती बनाना हो तो यहाँ पे आप अगरबत्ती का यूज़ कर सकते हैं। इससे भी बहुत अच्छी जो लंबी वाली बाती होती है वो बन जाती है। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की वीडियो। पसंद आई तो लाइक शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कौन सी टिप आपको सबसे अच्छी लगी ये भी ज़रूर बताइएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ मैं कल एक और नई और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा। Bye bye and take care.